मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज मैं आप लोगों के लिए अलग से रेसिपी लेकर आई हूँ। इसका नाम मुझे पता नहीं चल रहा है क्या रखना चाहिए। ऐसे फ्लावर पराठा इसका नाम तो हमने रखा है कि इसके अंदर बहुत सारी परतें होते हैं, फ्लाई मतलब फूला हुआ रहता है। तो पर आप लोग हमें इसके कमेंट करके बताएं कि इसका क्या सही नाम होगा, ठीक है। हमें तो समझ नहीं आ रहा है। नानी दादी के चैनल में आप लोगों का स्वागत है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। ये देखिए, ये हमने मैदा लिया है, एक कटोरी मैदा ही है, ज़्यादा नहीं है। और इसमें हमने पहले नमक डाल दिया थोड़ा सा, और अब इसमें ये सोडा डालूंगी, थोड़ा खाने वाला सोडा, थोड़ा ही, क्योंकि मैदा कम है ना, तो इसलिए थोड़ा थोड़ा ही डालना है सामान। थोड़ा डाल दिया। अब इसमें थोड़ा सा ही चीनी डाल दिया हमने। अब इनको मिक्स कर लूँगी, ठीक है। यदि हमारी रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप लोग कमेंट किया करिए। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग कमेंट करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए, हमें साथ दीजिए अपना, ठीक है। इसको हमने गर्म दूध से गूंथ लिया था, ये देखिए गर्म दूध था गुनगुना, उसे करके इसको हमने रख दिया ढक करके कम से कम आधा घंटा, ताकि वो मैदा फूल जाए। और इधर हमने कढ़ाई रख दिया है, इसमें हमने घी डाला है। घी में जीरा डाल दिया, तेज़ पत्ता डाल दिया और हींग डाल दिया, और ये हरा मिर्च डाल दी मैं, ठीक है। आज मैं पनीर भुजी बना रही हूँ इसके साथ, लबालब पराठा, मलादार पराठा और ये पनीर भुजी। <laughs> ये देखिए, पराठा का तो नाम नहीं पता चल रहा है, पनीर को तो पता है। वो सब डाल दिया। अब ये प्याज भी डाल दिया, अब ये मटर भी डाल दिया हमने इसमें, ठीक है। ये मटर डाल दिया, इसको थोड़ी देर भून लेंगे, ज़्यादा देर नहीं भूनेंगे। और इसमें ये थोड़ा सा धनिया पाउडर डाला, थोड़ा सा हल्दी डाल दिया, नम थोड़ा सा मिर्चा डाल दिया, ज़्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा डाला नहीं, ज़्यादा तेज़ हो जाता है मसाला फिर, ठीक है। तो ये देखिए हमने डाल दिया, इसको डाल करके भून लिया थोड़ा सा। फिर हमें नमक डाल दिया, क्योंकि मसाला भुन गया, सूखा था, उसमें पानी तो था नहीं कुछ, मटर प्याज सब सूखे थे, मसाला भुन गया। अब इसमें हमने टमाटर डाल दिया, ताकि मसाला भुन गया ना, तब टमाटर डाल दिया। अब टमाटर पानी छोड़ेगा। अब इसको ढक करके पका लूँगी टमाटर को थोड़ा देर के लिए, पाँच मिनट। ये देखिए ढक दिया था ना, पाँच मिनट में गल गया ये, ठीक है। अब इसमें मैंने ये मसाला डाला है, किचन किंग मसाला है, गरम मसाला नहीं डाल रही हूँ, किचन किंग डाल दिया। और अब इसमें ये पनीर को ना मैंने हाथ से तोड़ करके रख दिया था मैश करके, तो वो हमने इसमें डाल दिया पनीर को अब, ठीक है। ये देखिए पनीर डाल दिया, अब ये तैयार हो गया। अब इसमें धनिया पत्ता भी हमने डाल दिया। अब हमारे पनीर भुजी तो तैयार हो गया, बन गया। अब चलिए हम अपने वो फ्लावर मलाबार जो भी पराठा है उसको बनाने चलते हैं। ये देखिए ये आटा जो है ना सेट हो गया है मैदा हमारा आधा घंटा में, जब तक हमारी सब्जी बनी तब तक ये हो गया सेट। अब इसमें हम तीन पराठा बनाएंगे, क्योंकि ये ज़्यादा पतला नहीं बनेगा ना, थोड़ा मोटा ही बनेगा।
ये देखिए तीन पराठा हमारा बन जाएगा। ये देखो आप, इसको ऐसे किया। अब इसको सूखा मैदा ही है, इसको बेल लेंगे पूरा रोटी जैसे, पतला पतला बेलेंगे। ऐसे मैदा ही सिमटता जाता है, पर अपने कोशिश रहेगी ना कि पतला ही बेलेंगे इसको बिल्कुल। मैदा के सूखा ना आटा डाल डाल करके इसको पतला बेल, थोड़ा हाथ से भी चौड़ा कर देंगे, सिमट जा रहा है ना बार बार, मैदा है। ये देखिए आप, बेल दिया हमने। अब इसके ऊपर क्या करूँगी, तेल, ये तेल है, पूरा तेल लगाऊंगी इसमें, ठीक है। ये देखो आप, पूरा ही अच्छा से ना इसको तेल लगा देंगे। और इसको बीच से इसे काट दिया और थोड़ा सा इस पर मैदा छिड़क दिया ताकि चिपके नहीं। और फिर इसको ऐसे धीरे धीरे फोल्ड करके मोड़ते जाएंगे, मोड़ते जाएंगे, बिल्कुल धीरे धीरे मोड़ना, मोटा ज़्यादा चौड़ा ना होने पाए। और इसके ऊपर से जहाँ से है ना, यहाँ से देखो इसे दबा देंगे, इसको दबा कर बंद कर देंगे। फिर नीचे से है ना इसे मोड़ देंगे, और मोड़ कर फिर इसके अंदर को दबा देंगे। ये देखो आप, ऐसे हो गया। अब इसको बेल लेंगे फिर से दोबारा से पराठा। अब बेल गया। अब इसको तवा पर ये घी डाल दिया हमने थोड़ा सा, उसमें आटे में घी नहीं डालते ना, क्योंकि मेरा घी वैसा नहीं था, उसमें गल नहीं रहा था, वो अच्छा से उसमें फैलता नहीं घी। तवा तो गर्म था, हो गया। ये देखो डाल दिया हमने उसमें। ये देखो दोबारा दूसरा भी बना रही हूँ। ये देखो ऐसे पतला पतला इसका, ये देखो ऊपर से इसे, इसका ये ऊपर से इसे बंद करना है और नीचे जो है ना उसको फिर ऐसे मोड़ करके इसे दबा देना है। ये देखो हमारा पराठा बन गया एक। अब इसमें घी लगा दूंगी फिर से ऊपर से। ये देखो आप, चम्मच गर्म हो गया ना तो घी पिघलना जा रहा है। ये देखो आप, घी में पराठा बने तो अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। ये देखिए आप, ये बन गया हमारे। देखिए पराठा, तीनों पराठा हमारे बनकर तैयार हो गया। चलिए अब हम खाने की तरफ सर्व करने की तरफ चलते हैं। ये हमारे देखिए सब्जी ढक दी थी, बन गया था। अब इसको हम निकालेंगे प्लेट में खाने के लिए। हमारा पनीर भुजी तैयार है बिल्कुल। अब पराठा भी साथ में, मालाबार पराठा। ये देखिए <laughs> सब, मुझे तो पराठा का नाम ही नहीं पता चल रहा है, क्या कहूँ, कभी मालाबार कभी फलाबार, जो भी पराठा क्या नाम बताए इसको आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताना, फिर आगे से इसका सही नाम रखूँगी, ठीक है। ये देखिए भुजी तो पनीर सब्जी तो मैंने निकाल दी। अब इसमें पराठा डाल देंगे। ये देखो आप, तीन ही पराठा बनाई थी, ये तीनों हमने रख दिया, ठीक। अब इसमें थोड़ा सब्जी तो है पर इसके साथ कुछ और चाहिए, तो ये प्याज रख दिया हमने।
प्याज तो खाते ही हैं सारे। और ये एक मिर्च रख दिया, बस थोड़ा सा धनिया जी आ गए हमारे सबके मित्र, बिना धनिया के कोई सजता ही नहीं है। ये देखिए, ये देख रही हैं आप, ये अंदर से ना ये बिल्कुल अलग अलग एकदम लच्छेदार निकल जाएगा, ये ऐसा पराठा होता है। ये देखो आप, बन गया। अब इस पराठे के ऊपर भी धनिया डालेंगे। तो ठीक है, हमारा पराठा तो बन गया, पनीर भुर्जी भी। अब हम जा रहे हैं खाने, और आप भी बनाइए, खाइए और हमें कमेंट करके बताइए कि आपको कैसे लगा पराठा ये हमारा नया। तो ठीक है, चलते मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।